वो कहते हैं ना, जो जो जीता वही सिकंदर। अब यहाँ जो जिया वही सिकंदर, जो ज़िंदा बच गया वही सिकंदर है भैया। वरना यहाँ पे तो हमारे सिस्टम ने, हमारे नेताओं ने, हमारे अधिकारियों ने, हमारी व्यवस्था ने ऐसी की तैसी मार दी है आम आदमी की। भारत का आम आदमी उससे ज़्यादा निरीह, उससे ज़्यादा लाचार, बेबस आदमी कोई हिंदुस्तान में दूसरा नहीं है। जो पैसा वाला है उसने अपने बेडरूम को बना दिया आईसीयू, सिलेंडर खरीद कर रख लिया। जो नेता है, जो अफसर है, उसने अपनी व्यवस्था अपनी खुद कर ली। मर रहा है हिंदुस्तान का आम आदमी जो टैक्स देता है, वो कहाँ जाए, किससे चिल्लाए? रोज हमारे चैनल में वीडियो आ रहे हैं, उत्तराखंड से और बाहर से अलग अलग जगहों से वीडियो आ रहे हैं। कहीं किसी का कोई मर रहा, कहीं किसी का कोई बीमार पड़ रहा, डॉक्टर है नहीं, और है तो इतना थका हुआ है कि वो मरीज़ अटेंड करने की स्थिति में नहीं है। और ऊपर से हमारे नेताओं को सत्ता की मलाई चाटनी है। राक्षस हो गए हैं राक्षस, जो लाशों पे खड़े होकर राजनीति करना चाहते हैं। जिन लोगों को रैली में बुलाया जा रहा है, इस बात की गारंटी नहीं है कि वो तीन चार पाँच दिन बाद ज़िंदा रहेंगे नहीं रहेंगे। अगर बच गए तो भगवान राम की कृपा, और मर गए तो इंतज़ाम तो पूरा नेताओं ने कर ही दिया है। और चुनाव आयोग हमारा अंधा है, बेशर्म चुनाव आयोग। अगर मेरे ऊपर मुकदमा होता वो जेल जाने को तैयार। भारत का चुनाव आयोग सबसे ज़्यादा महामूर्ख और अंधा चुनाव आयोग है, मंदबुद्धि चुनाव आयोग, जिसमें बैठे चुनाव चुनाव आयुक्तों को केवल मलाई चाटनी है, सत्ता की चाकरी करके अपनी पद स्थापना करानी है। आज यहाँ है, कल किसी और पद पे बैठेंगे, बुढ़ापा ठीक से कटेगा। शर्म आनी चाहिए चुनाव आयुक्तों को हमारे भारत देश के कि वो आम लोगों को कोरोना के मुँह में धकेल रहे हैं चुनाव के नाम पे। अरे क्या बिगड़ जाएगा अगर छह आठ महीना और राष्ट्रपति शासन या राज्यपाल शासन लगा रह जाएगा तो क्या तूफ़ान आ जाएगा? अगर दो चार पाँच सीटों पर विधायक या पंचायत सदस्य नहीं चुने जाएँगे तो क्या तूफ़ान आ जाएगा, पहाड़ गिर जाएगा, क्या सुनामी आ जाएगी क्या? लेकिन इस भीड़ जुटाने वाली स्थिति से कोरोना का संक्रमण और ज़्यादा बेकाबू होकर फैलेगा। हाहाकार मचा है भारत देश में और नेताओं को हमारे शर्म नहीं आती। नीरज कोहली, यह मेरी चिंता का विषय है। हो गया, वाह तालियाँ। एक और डिबेट का अंक खत्म हो गया, लेकिन जो हमारी मोटी खाल है बेशर्मी की, वो हम आज भी पहने हुए हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारे बाप मर रहे हैं कि हमारी माँ मर रही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे करीबी मर रहे हैं कि क्या हो रहा है। हमें सत्ता चाटनी है बस, सत्ता का सुख हमको लेना है। ऐसे बेशर्म नेताओं को कोरोना होगा क्या? यह देखना पड़ेगा। मैं किसी को बद्दुआ नहीं देता अमूमन तौर पे, लेकिन जिस तरीके से पूरा सिस्टम चलाया जा रहा है, भगवान साक्षी है। जैसे हमारे गाँव में कहते थे ना, कीड़े पड़े, मैं वैसा नहीं कहता, लेकिन उससे कम भी मेरे मन में भावना नहीं है इस वक्त। क्या अंधेर गर्दी मचा के रखी है नेताओं ने, अधिकारियों ने, सिस्टम ने। चुनाव नहीं होगा तो जान चली जाएगी क्या? सत्ता नहीं पाओगे तो मर जाओगे क्या? लेकिन सत्ता पाने की लालसा में जिस तरीके से तमाशा हमारे नेता कर रहे हैं, इस मंद बुद्धि और वैचारिक अंधेपन का शिकार हो चुके चुनाव आयोग के दौर में, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है। वो कहते हैं ना, कापर करूँ सिंगार कि पिया मोरा आंधर रे। चुनाव आयोग और सत्ताधारी दल के साथ यही हो रहा है। दोनों एक दूसरे की खुजा रहे हैं सत्ता चाटने के लिए। शर्म आती है। 140 145 करोड़ के भारत में कोई भी ऐसा मर्द नेता नहीं है जो खड़े होकर मंच से कहे कि नेतागिरी बाद में, लोगों की ज़िंदगी बचाने का काम पहले। कोई मुख्यमंत्री, कोई प्रधानमंत्री ये क्यों नहीं बोलता कि रैली में मेरी मत आओ, मोबाइल पे आपका मेरा भाषण मिलेगा आपको, मैं वर्चुअल भाषण करूँगा, आप लोग अपने घरों में रहिए, मेरा भाषण सुनिए, रैली पे मत आइएगा। मतदान करने का समय बढ़ा दीजिए, सुबह छह से रात के दस कर दीजिए, लंबी लंबी कतारें मत लगने दीजिए, आराम से लोग आए, वोट डालें, अपने घर जाएँ, सत्ता भी मिल जाएगी और लोगों की ज़िंदगी भी बच रह जाएगी। लेकिन शर्म आती है मुझे अपने बेशर्म नेताओं पर। ऐसे हैं हमारे भारत के जनप्रतिनिधि जिन्हें वोट देकर हम चुनते हैं, जिन्हें हमारी जिंदगियों का कोई भी मोल नहीं है। आपको मरना हो तो मरते रहिए, साहब तो बैठे हैं मौज में। बहुत बढ़िया, एक और एपिसोड खत्म हो गया। आगे और कितने एपिसोड खत्म होंगे मुझे नहीं पता। हमारे नेताओं की बेशर्मी कब खत्म होगी मुझे इसका इंतजार है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। जो कहूंगा सच कहूंगा।